आज हमारे समाज में बहुत से पती-पत्नियों में डैवर्स होने लगा है तो मिझे छोटा सा किस्सा याद आता है एक वाटर बेरर था जो कि अपने कंधे पे बैम्बू में दो मटके लटका के पानी नीचे से भरके उपर हिल्द पे ले जाता था और उसके एक मटके में क्रेक था और उपर पहुँचते पहुचते वो आधा हो जाता था तो एक दिन उसके मटके ने अपने वाटर बेरर से कहा कि sorry मैं आपको पूरा मटका पानी नहीं देता I'm sorry for that तो जो water bearer था उसने का कि भाई जी जिस तरफ आप होते हो मेरे कंदे पे वहाँ पे मैंने बीज डाले हुए फूलों के और वो फूल उखते हैं तो मैं अपने घर ले जाता हूँ और वो द्राइन रूम की शोभा बढ़ाते हैं तो more of the story is हर किसी के अंदर कोई ना कोई क्रैक है हर कोई complete नहीं है लेकिन हम दूसरों को दूसरों के क्रैक्स एक्सेप्ट नहीं करते हम दूसरों की कमिया एक्सेप्ट नहीं करते जब कि हमें सब को as it is एक्सेप्ट कर लेना चाहिए